वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. Study for civil services में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम आ गए हैं हमारे टेस्ट फोर पे, uppcs pre 2023 sectional test 4 है। इसमें हम miscellaneous questions कवर करेंगे, 100 बेस्ट miscellaneous क्वेश्चंस। बहुत मेहनत से आपके लिए क्वेश्चंस प्रिपेयर किए जा रहे हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आप इनका बहुत फ़ायदा उठा रहे होंगे, आप प्रॉपर नोट्स बना रहे होंगे और इस टेस्ट के बाद भी आपको अपना स्कोर कमेंट डाउन करना है और बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए और कितने गलत हुए। और जैसा मैंने आपको बताया था, आपकी डायरी ऑफ मिस्टेक्स वो भी आप मेंटेन करके चल रहे होंगे। शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की दशकीय वृद्धि दर, decadal growth rate of India, 17.7% थी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की औसत वार्षिक घातीय वृद्धि दर 1.64% थी, average annual exponential growth rate. बताइए इसमें से कौन सा सही है। इसका आंसर हो जाएगा दोनों ही एकदम सही दिए हुए हैं। किसी डेकेडल ग्रोथ रेट मतलब 10 सालों में पॉपुलेशन कितनी बढ़ रही है, किस रेट पे बढ़ रही है, उसका एवरेज जो होता है उसको बोलते हैं हम डेकेडल ग्रोथ रेट। और average annual exponential growth rate होती है जिसको हम कंपाउंड इफेक्ट से कैलकुलेट करते हैं एनुअली। तो आपको ये दोनों ही बातें एकदम ध्यान रखनी है। जब तक नया डेटा नहीं आ जाता है सेंसस का, तब तक 2011 वाला ही वैलिड रहेगा। तो इस तरीके से आपको ये दोनों पॉइंट्स एकदम ध्यान रखने हैं। सेकंड क्वेश्चन, सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। पॉपुलेशन डेंसिटी 382 परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर। 2011 की जन-, जनगणना के अनुसार भारत का लिंग अनुपात 943 था, सेक्स रेशियो ऑफ इंडिया 943। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का शिशु लिंगानुपात 0 से 6 वर्ष के बीच 919 था, child sex ratio of India between 0 to 6 years, या फिर उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा।
तो ये सारे ही बिल्कुल ठीक दिए हुए हैं और सारे ही आपको एज इट इज़ प्रिपेयर करने हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें दी हुई हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी हो जाएगी? 382। फिर उसके बाद क्या आएगा? सेक्स रेशियो कितना हो जाएगा? ये था 943 और जो दूसरा होगा सेक्स रेशियो ज़ीरो से छः तक के जो बच्चे हैं उनका वो हो जाएगा 919। 382, 943, 919, ये तीन आपको याद रखने हैं। चलिए, जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी दर उच्चतम है प्रतिशत में? हाईएस्ट कौन सा है? भारत में ग्रामीण साक्षरता दर, rural literacy rate of India, Bharat में शहरी साक्षरता दर, अर्बन लिटरेसी, भारत में पुरुष साक्षरता दर, मेल लिटरेसी, भारत में महिला साक्षरता दर, फीमेल लिटरेसी। बताइए इन चारों में से कौन सा हाईएस्ट है परसेंटेज के टर्म में? क्या हो जाएगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बी, अर्बन लिटरेसी सबसे ज्यादा है। अब आप बताइए मुझे रूरल लिटरेसी कितनी है इंडिया में? ये है 67.8% और अर्बन लिटरेसी कितनी है? ये है 84.1% और हमारी जो ये मेल लिटरेसी है ये कितनी है? ये है 80.90 और ये कितनी है? 64.60। अभी भी फीमेल लिटरेसी पे बहुत ध्यान देने की जरूरत है। चलिए याद रखना है आपको, सबसे ज्यादा जो है इनमें से वो है अर्बन लिटरेसी। चौथा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या दृष्टि से बिहार राज्य के बाद आता है? State comes after the state of Bihar in terms of population. बताइए, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या वेस्ट बंगाल? क्या हो जाएगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा डी, पश्चिम बंगाल। अब अगर हम बात करें पोजीशन हर स्टेट की पॉपुलेशन के बेसिस पे, तो यूपी सबसे ऊपर आएगा, फिर आएगा महाराष्ट्र, फिर बिहार, फिर वेस्ट बंगाल, फिर आंध्र प्रदेश और फिर एंड में है इनमें से मध्य प्रदेश। फिफ्थ क्वेश्चन, कुरंग कुमे जिला जो है, कुरंग कुमे 2011 की जनगणना के अनुसार देश में सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाले दो जिलों में से एक है। यह जिला निम्नलिखित में से किस पूर्वोत्तर राज्य में अवस्थित है? कहाँ पे लोकेटेड है ये? कौन से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में है? यहाँ पे हाईएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है कंट्री का। बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी, अरुणाचल प्रदेश।
अगर आप देखेंगे जो जो दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनकी हाईएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है, वो पहला तो आपको बता दिया है, दूसरा कौन सा है मैं बता देती हूँ आपको यहाँ पे, लेकिन अब मैं आपसे क्वेश्चंस पूछना स्टार्ट करूंगी। सेकंड है यनम। अच्छा चलिए यहीं पे आ गया क्वेश्चन तो एक आपका। यनम आप लोग मुझे बताएंगे कहाँ पे है। आसान क्वेश्चन पूछा है एकदम आपको, सबको कमेंट डाउन करके बताना है वेयर इज यनम। और जो ग्रोथ रेट कुरांग कुमे की है वो है 111.01%, 111.01%, देखो कितनी ज्यादा है। और यनम की है 77.15 परसेंटेज में। अब आपको मुझे इसकी लोकेशन बतानी है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस देश में प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या 1100 से भी अधिक है? Which of the following country पूछ रहा है, तो इसे पढ़ते रहना थोड़ा ढंग से। The number of females per thousand males ज्यादा है, मोर देन 1100 हैं। बताइए कौन सी है वो कंट्री? चीन, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया। क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी, बांग्लादेश। अब आप अगर देखेंगे तो number of females per thousand males India में कितने हैं, अभी मैंने ऊपर बताया है। और चाइना में कितने हैं? चाइना में है 926। और हम कौन सा देखेंगे अब? चाइना के बाद पाकिस्तान। पाकिस्तान में कितने हैं? पाकिस्तान में है 943। इसे, इसे देख के कुछ याद आ रहा है आपको? और बांग्लादेश में है 1167, देखिए जरा। और इंडोनेशिया में है 988, थोड़ा गड़बड़ हो गया, हम्म, समझ जाइए, 988, ठीक है। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। 2011 की जनगणना के अनुसार जैन धर्म भारत में, भारत में सबसे अधिक साक्षर धर्म है, मोस्ट लिटरेट जैनिज्म। 2011 की जनगणना के अनुसार केरल में सबसे अधिक महिला साक्षरता है, हाईएस्ट फीमेल लिटरेसी केरला। 2011 की जनगणना के अनुसार सोनभद्र uttar pradesh में अनुसूचित जनजातियों की सबसे अधिक संख्या वाला जिला है, Sonbhadra district highest number of ST in UP. 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार भारत में सिख समुदाय का लिंगा-, लिंगानुपात सबसे कम है, lowest sex ratio Sikh community, Sikh community. बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? गलत विकल्प का हमें इसमें से चयन करना है।
तो सेवेंथ का आंसर क्या हो जाएगा? सेवेंथ का आंसर हो जाएगा बी। हाईएस्ट फीमेल लिटरेसी ये बोल रहा है केरला का है। तो इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है, हाईएस्ट फीमेल लिटरेसी जो है वो केरला का नहीं है, वो लक्षद्वीप का है। ठीक है, बाकी सारी बातें एकदम ठीक थी। अब देखिए इसमें कोई कॉन्सेप्ट तो आपको बिल्ड करना नहीं है, पढ़ी है आपने चीजें, सर ज्ञान सर खुद वीडियो बनाते हैं ये सेंसस का, बाकी सारे डेटा का एकदम अपडेटेड डेटा आपको मिल रहा है। अब सिर्फ प्रिपेयर करना है आपको और टेस्ट सॉल्व करना है। तो आप इसको एज इट इज प्रिपेयर कर लीजिए, वीडियो से नोट्स बना लीजिए अपने, और उसके बाद आप टेस्ट अटेम्प्ट कर लीजिए, तो आपके क्वेश्चंस गलत होंगे ही नहीं। ऐसे टेस्ट में तो नंबर स्कोर करने का बहुत अच्छा तरीका है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्थ पे आ गए हम। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार। इनकरेक्ट ऑप्शन। असम सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला राज्य है, Assam highest child sex ratio. सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। UT with lowest population density Andaman and Nicobar islands. Himachal Pradesh में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है, highest percentage of rural population. सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य है Nagaland, lowest population growth rate Nagaland. बताइए क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ए। असम नहीं है वो स्टेट जहां पे हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है। कौन सा स्टेट है जहां पे हाईएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशियो है? वो है अरुणाचल प्रदेश। कितना है? 972। बाकी सारी बातें एकदम ठीक दी हुई है। UT lowest population Andaman and Nicobar island, Himachal Pradesh में सबसे ज्यादा रूरल पॉपुलेशन पाई जाती है और पॉपुलेशन ग्रोथ रेट सबसे कम किसका है? नागालैंड का। क्वेश्चन नंबर नाइन, गलत विकल्प का चयन करें। Select the incorrect option. Bharat सरकार अधिनियम 1935 में सबसे पहली बार अनुसूचित जाति शब्द का अनुप्रयोग किया गया था। The term scheduled caste was first applied in government of India act 1935। अनुच्छेद 341 में अनुसूचित जातियों का उल्लेख किया गया है। Scheduled caste have been mentioned in article 341। Arunachal Pradesh, Nagaland, Andaman और लक्षद्वीप में कोई अनुसूचित जनजाति नहीं है। नो स्केड्यूल, अनुसूचित जाति नहीं है, नो स्केड्यूल्ड कास्ट, या फिर इनमें से कोई नहीं। इनकरेक्ट। बताइए, इसका आंसर हो जाएगा डी। ये सारी बातें एकदम ठीक हैं। स्केड्यूल्ड कास्ट का सबसे पहले जो ये यूज हुआ था ये वर्ड, तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में यूज हुआ था और 341 आर्टिकल है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो इनको मेंशन करता है, और कोई नहीं है स्केड्यूल्ड कास्ट इन स्टेट्स में।
चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, गलत विकल्प का चयन करें, इनकरेक्ट ऑप्शन। uttar pradesh का सबसे उत्तरी जिला हिमाचल प्रदेश के साथ लगता है। नदरन मोस्ट डिस्ट्रिक्ट यूपी का हिमाचल प्रदेश के साथ लगता है। uttar pradesh का सबसे दक्षिणी जिला सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट किसके साथ लगता है? उड़ीसा के साथ। uttar pradesh का सबसे पूर्वी जिला ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट किसके साथ लगता है? बिहार के साथ। uttar pradesh का सबसे पश्चिमी जिला हरियाणा के साथ लगता है, western most district borders with Haryana. Incorrect बताइए कौन सा होगा। अब देखिए इसके लिए मैंने आपको बताया था मैप प्रिपेयर होने चाहिए ऐसे क्वेश्चंस के लिए, और जब आप स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं तो स्टेट का मैप तो हो ही गया, बहुत इंपॉर्टेंट। टेंथ का क्या आंसर हो जाएगा? टेंथ का आंसर हो जाएगा बी। अब सहारनपुर जो है वो सबसे नॉर्थ वाला स्टेट है, तो नदरन मोस्ट डिस्ट्रिक्ट हो गया यूपी का, और स्टेट जो हुआ वो हो गया हिमाचल प्रदेश, इससे लगता है वो नदरन मोस्ट कौन सा हो गया डिस्ट्रिक्ट? सहारनपुर। सोनभद्र जो है वो सबसे साउथ वाला डिस्ट्रिक्ट है uttar pradesh का, लेकिन वो उड़ीसा से नहीं लगता है, वो लगता है छत्तीसगढ़ से, झारखंड से, बिहार से और मध्य प्रदेश से। और जो ये ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है ये कौन सा है? ये है बलिया, और ये लगता है बिहार से। और वेस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? चलिए ये आप मुझे बताएँगे, जो कि हरियाणा को बॉर्डर करता है। ये मैंने आपसे आसान सवाल पूछ लिया है यहाँ। मुझे आप वेस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट बताएँगे यूपी का जो हरियाणा को बॉर्डर करता है। हम आ गए हैं ग्यारहवें क्वेश्चन पे। uttar pradesh का सोनभद्र जिला निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? अभी हमने देखा है ये जस्ट इससे पहले वाले में। The Sonbhadra district of uttar pradesh does not share its borders with which of the following state? बताइए। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। इसका आंसर हो जाएगा डी, मतलब ये इन सभी से अपनी सीमा साझा करता है। <clears throat> ट्वेल्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सही विकल्प चुनना है हमें। uttar pradesh का सहारनपुर जिला हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और हरियाणा जिलों के साथ सीमा साझा करता है। uttar pradesh सबसे लंबी सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा करता है, longest border with Madhya Pradesh. uttar pradesh सबसे छोटी सीमा हिमाचल प्रदेश के साथ साझा करता है, shortest border with Himachal Pradesh. बताइए कौन सा सही है? डी ऑप्शन एकदम सही है, सारे ही एकदम सही हैं। बेसिक मैप बेस्ड क्वेश्चन है, आपको ये चीजें एकदम प्रिपेयर्ड होनी चाहिए। बेसिक वाले सारे फैक्ट्स Test series से बाहर नहीं पूछेगा, लेकिन एक ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अंदाजा होना चाहिए, तो मैप अपने सामने लगा के रखिए और साथ-साथ नोट्स बनाते चलिए।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गलत विकल्प का चयन करें। इनकरेक्ट ऑप्शन। अनुसूचित जनजाति स्केड्यूल्ड ट्राइब की बात हो रही है। uttar pradesh की कुल जनसंख्या का 0.6 परसेंट थी 0.6 परसेंट टोटल पॉपुलेशन का। अनुसूचित जनजाति जनसंख्या क्या लिंग अनुपात सेक्स रेशियो जो है स्केड्यूल्ड ट्राइब का वो है 951। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की संख्या वाला जिला Sonbhadra, highest population of STs. सबसे कम अनुसूचित जनजाति की संख्या वाला जिला बदायूं था। बताइए कौन सा गलत है? आंसर हो जाएगा डी। देखिए ये तीनों फैक्ट एकदम सही है, ये आपको पता होना चाहिए, ये पूछा जा सकता है। 0.6 परसेंट। जो सबसे कम जहां पे एसटीज हैं वो बदायूं नहीं है, वो है बागपत, ये आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 14, गलत विकल्प का चयन करें, इनकरेक्ट ऑप्शन। 2011 में uttar pradesh में अनुसूचित जातियां स्केड्यूल्ड कास्ट की बात हो रही है यहाँ पे, sex ratio of scheduled caste कितना है? 907। आजमगढ़ में अनुसूचित जाति का लिंगानुपात सबसे अधिक था, आजमगढ़ का हाईएस्ट सेक्स रेशियो था, स्केड्यूल्ड कास्ट की बात हो रही है। प्रतिशत वर अनुसूचित जाति की जनसंख्या की दृष्टि से uttar pradesh का देश में तीसरा स्थान है। टाइम टर्म्स ऑफ परसेंटेज बोल रहा है वो। सीतापुर अनुसूचित जाति की सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला था, सीतापुर डिस्ट्रिक्ट जिसमें हाईएस्ट पॉपुलेशन है एससी की। बताइए कौन सा गलत होगा? गलत होगा सी ऑप्शन। ये uttar pradesh का जो स्थान है ये तीसरा नहीं है, ये चौथा है, फोर्थ प्लेस। बस आपको ये याद रखना है, अब बाकी आपको ये पता होना चाहिए। पंद्रहवा क्वेश्चन, वे भारतीय स्थलरुद्ध राज्य जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करते हैं के संबंध में गलत विकल्प का चयन करें। Incorrect option in respect of Indian landlocked states which do not share an international border. सबसे उत्तरी स्थलरुद्ध राज्य northern most landlocked state Haryana, सबसे दक्षिणी स्थलरुद्ध राज्य southern most landlocked state Telangana, पूर्वी सर्वाधिक स्थलरुद्ध राज्य छत्तीसगढ़ ईस्टर्न मोस्ट, पश्चिमी सर्वाधिक स्थलरुद्ध राज्य Madhya Pradesh western most landlocked state Madhya Pradesh. बताइए कौन सा गलत है? देखिए इसमें गलत हो जाएगा सी, पूर्वी सर्वाधिक स्थलरुद्ध राज्य क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़ नहीं है ये, ये है झारखंड। देखिए अब स्थलरुद्ध राज्य क्या होता है, लैंडलॉक्ड स्टेट क्या होता है? जो किसी वाटर बॉडी से या किसी कोस्ट लाइन से कनेक्टेड नहीं होता है, उसको हम कहते हैं लैंडलॉक्ड स्टेट। तो ये वाले फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं।
सिक्सटींथ क्वेश्चन, प्रशासनिक डेटा 2011, एडमिनिस्ट्रेटिव डेटा 2011 के अनुसार हमें सही विकल्प चुनना है। जिलों की संख्या 640, उप जिले सब डिस्ट्रिक्ट्स 5924, नगरों की संख्या 7933, नंबर ऑफ सिटीज 7933। बताइए। बिल्कुल ठीक है तीनों, बिल्कुल रटना नहीं है, लेकिन क्या होता है ना जब आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं और ऐसे जो ये फिगर्स होते हैं आपके, आप एक बार देख के जाते हैं ना जब इनको पेपर में, तो एलिमिनेशन आसान होता है। तो ये पर्पस होता है ऐसे वाले क्वेश्चंस का। सेवनटीन्थ, प्रशासनिक डेटा 2011 के अनुसार भारत में कितने गांव थे? How many villages? Administrative data 2011 के अकॉर्डिंग बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा 6.41 लैक्स। ठीक है, अब जो प्रशासनिक डेटा है उसके हिसाब से वैधानिक नगर जो है, स्टैट्यूटरी टाउन्स, उनकी संख्या कितनी थी? उनकी संख्या थी 4041 वैधानिक नगर। और सेंसस टाउन्स, जनगणना नगरों की संख्या कितनी थी? वो थ्री थ्री एट नाइन टू, ठीक है, सेंसस टाउन्स। और विलेजेस हमने देख ही लिया। अठारहवां क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करें। राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति, very important, national health policy 2017 के बारे में बातें दी हुई हैं, बताना है कौन सा गलत है। जन्म के समय जीवन प्रत्याशा को 50 से बढ़ाकर 2025 तक 70 करना है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ। 2028 तक राष्ट्रीय और उपराष्ट्रीय स्तर पर TFR, that is total fertility rate को कुल, कुल प्रजनन दर जो है उसको घटाकर 1 तक लाना है। शिशु मृत्यु दर को घटाकर 16 करना है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट को 16 करना है। 2025 तक मृत पैदा होने वाले बच्चों की दर को 1 अंक तक कम करना है, rate of children born dead या फिर स्टिल बर्थ्स, इनको बोलते हैं still births, to single digit by 2025। बताइए कौन सा गलत है? ऑप्शन नंबर बी गलत है। देखिए ये टीएफआर को 1 करना है नेशनल सब नेशनल लेवल पे, लेकिन 2028 तक नहीं करना है, 2025 तक करना है। ठीक है, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। देखिए अब आप टीएफआर क्या होता है, कुल प्रजनन दर क्या है, ये एक रेट है जिससे निकलता है कि एक लेडी अपने पूरे जीवन काल में कितने बच्चे पैदा कर सकती है, ये वो है। और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या होता है? इन्फेंट मोर्टेलिटी होता है बच्चे का डेथ हो जाना अपने फर्स्ट बर्थडे से पहले।
और ये होता है number of infant deaths per thousand live births. इस तरीके से इसको कैलकुलेट किया जाता है। ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 नेशनल हेल्थ पॉलिसी के बारे में सही बात चुननी है इस बार हमें। 2025 तक क्षय रोग के उन्मूलन की स्थिति प्राप्त की जा सके, to achieve the status of elimination of tuberculosis TB by 2025। 2025 तक दृष्टिहीनता की व्यापकता को घटाकर 25 अपॉन 1000 करना तथा रोगियों की संख्या को वर्तमान स्तर से घटाकर एक तिहाई करना है। प्रिवेलेंस ऑफ ब्लाइंडनेस और reducing the number of patients to one third. हृदय वाहिका रोग, कैंसर, मधुमेह या सांस के पुराने रोगों से होने वाली अकाल मृत्यु को 2025 तक घटाकर 25% करना है। Premature deaths from cardiovascular disease, cancer, diabetes और क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीजेस टू 25%। बताइए नाइनटीन्थ का क्या आंसर होगा? ये सारे बिल्कुल ठीक हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये, किसके? नेशनल हेल्थ पॉलिसी के। बस ये बातें आपको ध्यान रखनी है। देखिए चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखेंगे अब हम। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। Select the incorrect option. Balrampur सबसे अधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला है, decadal growth rate highest. Ghaziabad सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है, Ghaziabad highest population density. Gautam Buddh Nagar सबसे अधिक साक्षरता दर वाला जिला है, हाईएस्ट लिटरेसी रेट। और जौनपुर सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला है, मतलब हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाला। बताइए इसमें से कौन सा गलत है, क्या हो जाएगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ए। ये बलरामपुर नहीं होगा, ये होगा गौतम बुद्ध नगर, जिसका सबसे ज्यादा डेकेडल ग्रोथ रेट है, मतलब कि 10 सालों में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जहां पे बढ़ा है वो ये वाला है। बाकी सारी बातें एकदम ठीक दी हुई हैं। चलिए 21 देखेंगे हम। चार घटक नीचे दिए गए हैं। Four component have been, B double E N कर लीजिए इसको, गिवन बिलो। नगर पालिका समिति, नगर निगम, छावनी बोर्ड, अधिसूचित नगर क्षेत्र कमिटी समिति। ये हो गया municipal committee, municipal corporation, cantonment board, notified town area committee. किसी नगर को वैधानिक नगर मतलब कि स्टैट्यूटरी टाउन तभी कहा जा सकता है जब उसके पास ऊपर दिए गए कितने घटक हो, मतलब कितने कंपोनेंट्स ऊपर में से सेटिस्फाई कर रहा हो। बताइए।
इसका आंसर हो जाएगा कम से कम एक, एटलीस्ट वन, तब आप उसको स्टैट्यूटरी टाउन बोल सकते हो। और अगर इनमें से कुछ भी है तो क्या होगा, कोई भी डोमिसाइल को हम स्टैट्यूटरी टाउन बोल देंगे, मतलब अधिवास वैधानिक नगर कहलाने, कहलाया जाने लगेगा अगर इसमें से वहाँ पे कुछ भी एक चीज है तो। ये बात ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर 22, नगरीय संकुलन में कम से कम एक वैधानिक नगर होना चाहिए और इसकी कुल जनसंख्या 2011 की जनसंख्या जनगणना के अनुसार कम से कम कितनी होनी चाहिए? There should be at least one statutory town in the urban agglomeration and its total population should be at least dash as per census 2011। बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा हमारा सी, बीस हजार। देखिए अर्बन एग्लोमरेशन की अगर हम बात करें तो कम से कम उसमें एक वैधानिक नगर होना चाहिए और उसकी जो जनसंख्या है वो बीस हजार होनी चाहिए। बस ये आपका बन जाता है नगरीय संकुलन। दोनों हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम वाले दोनों आपस में एक दूसरे वर्ड्स जरूर पढ़ के चलेंगे, इससे बहुत फायदा होता है, दिमाग में और डबल क्लैरिटी होती है, रिवीजन होता जाता है बढ़िया से। प्लस एग्जाम में कई बार कुछ टर्म्स ऐसी होती हैं जो नहीं समझ आती हैं, तो वो आप देख सकते हैं। चलिए भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 किसकी बात हो रही है? India state of the forest report 2021 के अनुसार कार्बन स्टॉक की दृष्टि से निम्नलिखित शीर्ष तीन राज्यों को व्यवस्थित करें। कार्बन स्टॉक के टर्म्स में आपको इनको अरेंज करना है। बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बी, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। ये इसका आंसर है। अब देखिए यहाँ पे एक टर्म आपके सामने आया है कार्बन स्टॉक। तो कार्बन स्टॉक क्या होता है? देखिए ये वो अमाउंट ऑफ कार्बन है जो फॉरेस्ट्स में जमा है, इकट्ठा है। किस फॉर्म में? देखिए वो सॉइल की फॉर्म में हो सकता है, ठीक है, डेड वुड जो लकड़ी खराब हो गई है, या फिर सूखे पत्ते, बायोमास। जितना ज्यादा कार्बन स्टॉक होगा उतनी ही ज्यादा किसी जंगल की क्षमता होगी कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करने की और उसको सीक्वेस्टर करने की, जो कि एक मेन ग्रीन हाउस गैस है एटमॉस्फेयर की। और किस प्रोसेस के थ्रू करेंगे ये, ये लोग? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू। तो ये इंपॉर्टेंस है कार्बन स्टॉक की, ये बात आपको पता होनी चाहिए। चलिए अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 24, ये हटा लीजिए। चलिए भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार वन आवरण क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित शीर्ष तीन टाइगर रिजर्वों को व्यवस्थित कीजिए। Arrange the following top three tiger reserves in terms of forest cover area. मतलब सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर एरिया इनमें से किन किन में है, ये आपको मुझे बताना है। बताइए इसका आंसर हो जाएगा ए, नागार्जुना सागर, श्रीशैलम, फिर सिमलीपाल और फिर इंद्रावती। अब आप मुझे बताएँगे ये सब, ये जो यहाँ पे टाइगर रिजर्व्स के नाम दिए हुए हैं ये कौन सी स्टेट्स में पाई जाती हैं और इंडिया में कुल टाइगर रिजर्व्स की संख्या कितनी है? How many tiger reserves are there in India, plus ये किन स्टेट्स में लोकेटेड हैं? You have to comment it down. चलिए ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे आ गए हैं। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक बाँस आच्छादित क्षेत्रफल है? बैम्बू बेयरिंग एरिया किसमें सबसे ज्यादा है, बताइए क्या हो जाएगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी। देखिए सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है, फिर नंबर टू पे आता है अरुणाचल प्रदेश और नंबर थ्री पे आता है महाराष्ट्र। ठीक है, नंबर वन पे मध्य प्रदेश, ये टॉप थ्री हैं। छब्बीसवां क्वेश्चन, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 में से किस पूर्वोत्तर राज्य में उस राज्य का 80% से अधिक क्षेत्रफल वन, वन वनावरण है? मतलब कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट कौन सा है जिसमें फॉरेस्ट कवर 80% से ज्यादा है उस स्टेट का? बताइए कौन सा स्टेट है? इसका आंसर हो जाएगा मिजोरम। नॉर्थ ईस्ट का डेटा बहुत पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। देखिए मिजोरम का सबसे ज्यादा हो गया नंबर वन, एट्टी परसेंट से ज्यादा, मतलब eighty four point five three percent है यहाँ पे। फिर आएगा अरुणाचल प्रदेश, इसका 80 से कुछ कम है। फिर आपका आएगा मेघालय, इसका छिहत्तर प्रतिशत है और मणिपुर में है करीब सेवेंटी फोर परसेंट और फिर आपका आएगा नागालैंड। ठीक है, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। चलिए ट्वेंटी सेवन, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत के संदर्भ में गलत विकल्प का चयन करें, इनकरेक्ट ऑप्शन चुनना है हमें। वनावरण 71378 वर्ग किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में वनावरण का प्रतिशत, percentage of forest cover total geographical area में। वनावरण में वृद्धि, इंक्रीज कितना हुआ है फॉरेस्ट कवर, प्रतिशत में वनावरण में वृद्धि, increase in forest cover in percentage, बताइए आंसर बताइए इसका क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा देखिए सी। अब जो इंक्रीज हुआ है वो ये नहीं हुआ 1450 नहीं हुआ है इंक्रीज, कितना इंक्रीज हुआ है? One five four zero square kilometre increase हुआ है। बाकी बातें बिल्कुल ठीक दी हुई हैं। देखिए बहुत सबसे अच्छा जो आपको डेटा मिलेगा अब तक की जो लेटेस्ट रिपोर्ट है उस पे ज्ञान सर ने वीडियो बनाया हुआ है, आपको वीडियो देखना है और फिर दोबारा इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। अगर आपके क्वेश्चंस ठीक हो रहे हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं हो रहे हैं तो आप पहले बेसिक डेटा पढ़िए इंडिया स्टेट और फॉरेस्ट रिपोर्ट का और फिर इस टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए, आपका कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा। चलिए ट्वेंटी एट सही विकल्प का चयन करें। फिर से India state of the forest report पे क्वेश्चन है। वृक्षावरण ट्री कवर इतना है, झाड़ियां shrubs four six five three nine square kilometres, mangroves four nine nine two square kilometres. बताइए कौन सा आंसर सही है इसका? इसका आंसर हो जाएगा डी, सारे बिल्कुल ठीक दिए हुए, ठीक है। ये रिपोर्ट के हिसाब से ये आपका ट्री कवर है, आपको पता होना चाहिए, श्रब्स इतने हैं और परसेंटेज जो है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का वो है two point nine one percent, ठीक है, two point nine one percent. और मैनग्रोव्स का ये डेटा है, देखिए इंपॉर्टेंट वाले सब दिए हुए हैं। अगर परसेंटेज की बात करें मैनग्रोव्स का तो देखिए zero point one five percent है, बहुत ही कम है, ठीक है। चलिए यहाँ से एक क्वेश्चन और आ रहा है आपके लिए, आप मुझे कमेंट करके बताइए मैनग्रोव्स कौन कौन सी स्टेट में पाए जाते हैं। चलिए ट्वेंटी नाइन्थ, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार गलत विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। सर्वाधिक झाड़ियों वाला केंद्र शासित प्रदेश, union territory with most bushes Jammu Kashmir. सर्वाधिक वृक्षावरण वाला केंद्र शासित प्रदेश Jammu Kashmir, most tree tree cover. सर्वाधिक वनावरण वाला केंद्र शासित प्रदेश with the most forest cover Jammu Kashmir. बताइए क्या है इसका आंसर? ये सारी बातें बिल्कुल ठीक दी हुई हैं, इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज। तो देखिए एक ही क्वेश्चन में आपको तीन बातें पता चल गई हैं यूटी से रिलेटेड। चलिए सही विकल्प का चयन करें। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021, सर्वाधिक मैनग्रोव आवरण वाला केंद्र शासित प्रदेश पूछ रहा है, union territory with highest mangrove cover. Andaman and Nicobar सबसे कम वृक्षावरण वाला यूटी, लीस्ट ट्री कवर वाला पुडुचेरी, सबसे कम वनावरण वाला केंद्र शासित प्रदेश Chandigarh, union territory with least forest cover Chandigarh. बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? सही पूछ रहा है ये। देखिए इसका आंसर हो जाएगा सी, पहला और तीसरा एकदम सही है, दूसरा गलत है। तो जो लीस्ट ट्री कवर वाला यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, वो पुडुचेरी नहीं है, वो लक्षद्वीप है, ठीक है। बस ये बातें आपको ध्यान रखनी है। और मैनग्रोव का क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे अभी ऊपर, कमेंट डाउन करना है आपको जरूर से। थर्टी वन, गलत विकल्प का चयन करें। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021, ये तो आप, मैं आपको बताऊं, आप यहीं से पढ़ लीजिए सारा, आपके कोई क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर्ड हैं। 2019 की तुलना में मैनग्रोव आवरण में 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है, increase of 17 square kilometres in the mangrove cover. 2019 की तुलना में आईएसएफआर 2021 में केवल गुजरात में मैनग्रोव आवरण में कमी दर्ज की गई है, सिर्फ गुजरात में डिक्रीज हुआ है mangrove cover as compare to 2019। केवल पश्चिम बंगाल में दक्षिण 24 परगना जिले में देश का इकतालीस पॉइंट चौहत्तर प्रतिशत मैनग्रोव आवरण है। Only south 24 Pargana district of West Bengal has 41.74% mangrove cover of the country, या फिर नन ऑफ दीज, बताइए। बिल्कुल सही है, सारे एकदम सही हैं, इसमें से कोई नहीं। ये सारे फैक्ट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको प्रिपेयर करना। 32 क्वेश्चन पे आ गए हैं हम। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार मैनग्रोव आवरण के आधार पर निम्नलिखित राज्यों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना है मैनग्रोव कवर किन स्टेट्स में किस हिसाब से है, as per the India state of forest report 2021। चलिए, उड़ीसा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु, उड़ीसा, महाराष्ट्र, बताइए क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर है बी, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु। अब देखिए यहाँ से मैं आपको ये बता देती हूँ, मैनग्रोव कवर जो है वो 9 स्टेट्स में प्लस 3 यूनियन टेरिटरी में है, ठीक है, 9 स्टेट्स प्लस 3 यूनियन टेरिटरी। अब आप मुझे ये तो मैं आपसे पूछ ही चुकी हूँ और मैंने थोड़ी सी और हेल्प कर दी आपकी, आपको ये मुझे बताना है कि कौन-कौन सी स्टेट्स में है और कौन सी यूटीज में है, कमेंट डाउन करके, और फिर आपको बताया जाएगा इसका लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। जैसे सबसे ज़्यादा मैं बताऊं तो वेस्ट बंगाल में है और सबसे कम पुडुचेरी में है। तो अब बाकी आप मुझे कमेंट डाउन करके पक्का से बताएंगे। 33, निम्नलिखित वनों को भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार उनके क्षेत्रफल के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करें, असेंडिंग ऑर्डर में, according to the following, arrange the following forests, कौन कौन से फॉरेस्ट पाए जाते हैं। चलिए बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी, 3 2 1। सबसे पहले आएंगे उष्ण कटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन, ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट, ठीक है। फिर आएंगे आपके सेकंड उष्ण कटिब-, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, मॉइस्ट डेसिडुअस, और फिर आएंगे ड्राई डेसिडुअस। और देखिए टोटल देखें तो ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट, फिर ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडुअस और ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन। तो इस तरीके से टोटल हो गया। चलिए थर्टी फोर, गलत विकल्प का चयन करें, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021, इनकरेक्ट ऑप्शन। जम्मू और कश्मीर में सबसे बड़ी, सबसे अधिक पहाड़ी जिले हैं, highest number of hill districts. 26 राज्यों में से अरुणाचल प्रदेश में सबसे अधिक आदिवासी जिले हैं, highest number of tribal districts. पहाड़ी जिलों में वन आवरण में 902 वर्ग किलोमीटर की कमी दर्ज की गई है, decrease of 902 square kilometres has been recorded in forest cover in the hilly districts. आदिवासी जिलों में वन आवरण में 55 वर्ग किलोमीटर की कमी दर्ज की गई है, decrease of 55 kilometres in tribal districts. बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बी, 34 का बी। देखिए जो सबसे ज्यादा ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं ना, वो देखिए अरुणाचल प्रदेश में नहीं होंगे, वो वो कहाँ होंगे? एमपी में। बस बाकी बातें बिल्कुल ठीक दी हुई हैं। ये कुछ चीज़ें हैं जो हम कई बार कंफ्यूजन में गलत कर देते हैं, हमें ध्यान देना है इन चीज़ों पे। थर्टी फिफ्थ, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार उत्तर पूर्वी क्षेत्र के वनावरण में कितने वर्ग किलोमीटर की कमी दर्ज की गई है? Decrease of how many square kilometres have been recorded in the forest cover of northeastern region as per the India State of the Forest Report 2021. बताइए, फैक्चुअल क्वेश्चन, क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर है सी, 1020 स्क्वायर किलोमीटर्स का ये कमी देखी गई है। देखिए जो फॉरेस्ट कवर है ना नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, वो है करीब 7.98%, ठीक है। अब अगर हम बात करें वो इंडिया के एरिया का, ठीक है, और नॉर्थ ईस्ट रीजन में जो फॉरेस्ट कवर है वो डिक्रीज हुआ है 0.60% से, और कितना किलोमीटर डिक्रीज हुआ है वो हमने यहाँ देख लिया। थर्टी सिक्स, गलत विकल्प का चयन करें, फिर से आईएसएफआर रिपोर्ट 2021, भारत का कुल बांस आच्छादित क्षेत्र 15.0 मिलियन हेक्टेयर होने का अनुमान लगाया गया है, total bamboo bearing area of India. 2019 की तुलना में देश में कुल बांस आच्छादित क्षेत्र में 1.06 मिलियन हेक्टेयर की कमी आई है। Bearing area has decreased by 1.06 million hectares as compare to 2019। क्या होगा इसका आंसर? दोनों बातें एकदम ठीक दी हुई हैं। जो टोटल बैम्बू बेयरिंग इंडिया है का एरिया है इंडिया का, वो करीब 15 मिलियन हेक्टेयर है, और बैम्बू फॉरेस्ट जो है वो काफी इंक्रीज हुए हैं एज कंपेयर टू 2019 ठीक है? और इस इत, इतने की आई है कमी। लेकिन मिलियन में देखा जाए तो मतलब टोटल बैम्बू बेरिंग जो एरिया है वो डिक्रीज हुआ है। लेकिन बैम्बू फॉरेस्ट्स इंक्रीज हुए हैं। दोनों बातों में फ़र्क है। चलिए थर्टी सेवेंथ निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें फिर से आईएसएफआर रिपोर्ट 2021 मध्यम सघन वन या प्राकृतिक वन में 1582 वर्ग किलोमीटर की कमी दर्ज की गई। Decrease of 1582 square kilometre in moderately dense forest या फिर नेचुरल फॉरेस्ट 2011-2021 के दौरान टाइगर कॉरिडोर में के वन आवरण में 37.15 वर्ग किलोमीटर की कमी की वृद्धि हुई है। The forest cover of tiger corridor has increased by 37.15 square kilometres 2011-21 के दौरान टाइगर रिज़र्व के वन आवरण में बाईस पॉइंट छह वर्ग किलोमीटर की कमी आई है। Forest cover of tiger reserve has decreased ये इंक्रीज है, ये डिक्रीज है। अरुणाचल प्रदेश में पखे टाइगर रिज़र्व में सबसे अधिक वन आवरण है, लगभग नब्बे प्रतिशत। Pakke tiger reserve in Arunachal Pradesh has highest forest cover. क्या है इसका गलत? कौन सा गलत है इनमें से? इसका आंसर है डी। क्यों? देखिए, पक्के टाइगर रिज़र्व में सबसे ज़्यादा वन आवरण है, हाईएस्ट फॉरेस्ट कवर है, लेकिन 90 परसेंट नहीं है। That is massive 97 percent. चलिए थर्टी एट गलत विकल्प का चयन करें uttar pradesh का वन सर्वेक्षण रिपोर्ट। अब आ गया है हम uttar pradesh के फॉरेस्ट सर्वे पे। सबसे बड़ा वन आवरण, लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर सोनभद्र। सबसे छोटा वन आवरण, स्मॉलेस्ट फॉरेस्ट कवर भदोही। वन आवरण में अधिकतम वृद्धि, maximum gain in forest cover Sonbhadra. One आवरण में अधिकतम हानि Sonbhadra, maximum loss in forest cover Sonbhadra. बताइए क्या आंसर हो जाएगा? थर्टी एट का आंसर हो जाएगा सी। मैक्सिमम जो गेन है फॉरेस्ट कवर में वो सोनभद्र नहीं है, दैट इज सहारनपुर। बाकी सब बिल्कुल ठीक है। चलिए थर्टी नाइन गलत विकल्प का चयन करें uttar pradesh वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021। फिर से uttar pradesh का आ गया। सबसे अधिक अति सघन one, highest very dense forest Mirzapur. सबसे अधिक खुले वन मध्यम सघन one Sonbhadra, highest open forest या मॉडरेटली डेंस डेंस फॉरेस्ट। सबसे अधिक झाड़ियां बुशेस आगरा। uttar pradesh के वनावरण में वृद्धि 12.24 वर्ग kilometre, increase in forest cover of UP. बताइए क्या हो जाएगा आंसर? इसका गलत आंसर है ए। जो सबसे ज्यादा वेरी डेंस फॉरेस्ट हैं वो मिर्जापुर में नहीं है, वो हैं आपके खीरी में।
चलिए, बाकी सारी बातें एकदम ठीक हैं। चालीसवा, सही विकल्प का चयन करें, uttar pradesh वन सर्वेक्षण report, same correct option. Uttar pradesh राज्य का वन आवरण 7421 वर्ग किलोमीटर है, ट्री कवर स्टेट का। uttar pradesh राज्य के वन वृक्ष आवरण में 79 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज हुई है। ट्री कवर में कितना बढ़ा है वो 79 किलोमीटर है, बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। दोनों बातें बिल्कुल ठीक हैं और दोनों बातें इंपॉर्टेंट हैं, आपको पता होनी चाहिए। 41 uttar pradesh वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार निम्नलिखित में से किस जिले में वन आवरण का प्रतिशत सबसे अधिक है? Which district has the highest percentage of forest cover? बताइए क्या हो जाएगा आंसर। इसका आंसर है सोनभद्र। देखिए सोनभद्र का सबसे ज्यादा है करीब 35%, फिर आएगा चंदौली और फिर आएगा आपका चित्रकूट और फिर आएगा आपका पीलीभीत। ठीक है, ये अरेंज्ड है ऐसे, टॉप थ्री तो कम से कम आप याद रखिएगा ही। 42 फिर से uttar pradesh वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से किस जिले में वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि हुई है? Following district has the highest increase in forest cover. बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। इसका आंसर हो जाएगा ए, चित्रकूट में सबसे ज्यादा हुई है और चित्रकूट से भी ज्यादा जो टॉप पे है सबसे ज्यादा वो है सहारनपुर। ठीक है, फिर चित्रकूट है, फिर आपका prayagraj है, फिर बाराबंकी है और फिर है बलरामपुर। ठीक है, ये सारे आपके टॉप फाइव वाले मैंने आपको बता दिए। 43 uttar pradesh वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार निम्न में से किस जिले में वनावरण सबसे कम है? लोएस्ट फॉरेस्ट कवर पूछ रहा है अब, बताइए। सारे क्वेश्चंस यहीं हो जाएँगे आपके प्रिपेयर, आपको फैक्चुअल जरूर लग रहा होगा ये, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भदोही सबसे कम भदोही, तो लोएस्ट वाले भदोही हैं, फिर मऊ है नंबर टू पे, फिर आपका मैनपुरी है और फिर आपका संत कबीर नगर है और लास्ट में आपका है देवरिया। ठीक है, ये ई है। चलिए फोर्टी फोर्थ, निम्नलिखित कृषि आंकड़ों 2022 के अनुसार निम्नलिखित तीन राज्यों को उनके अरहर तूर के उत्पादन के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। Descending order on the basis of the production of arhar, अरहर की दाल, तुर दाल, as per the latest agriculture data. बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? डी, सबसे ज्यादा अरहर की दाल कहाँ पे प्रोड्यूस हो रही है? महाराष्ट्र में, फिर कर्नाटका में और फिर तेलंगाना में। चलिए फोर्टी फाइव, नवीनतम कृषि डेटा 2022 के अनुसार गलत विकल्प का चयन करें। राज्य दिए हुए हैं, मक्का के उत्पादन के स्थान दिए हुए हैं। रैंक दी हुई है कर्नाटका फ़र्स्ट, आंध्र प्रदेश सेकंड, ऐसे बताइए। इनकरेक्ट। क्या हो जाएगा आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बी, आंध्र प्रदेश का दूसरा स्थान नहीं है। देखिए मेज मक्का, इसको क्या बोलते हैं? क्वीन ऑफ़ ग्रेन्स। चलिए कर्नाटका सबसे ज़्यादा, फिर आपका आंध्र प्रदेश नहीं है, फिर है आपका सेकंड पे एमपी, फिर आपका महाराष्ट्र तीसरा, तीसरे पे, और इंडिया का वर्ल्ड में क्या रैंक है मेज प्रोडक्शन में? सेवेंथ। ठीक दिया हुआ है बिल्कुल। चलिए वर्ल्ड में number one maize producer country बताइए मुझे आप कमेंट में, सबसे ज़्यादा कौन सा देश प्रोड्यूस करता है? इंडिया सेवेंथ पे है तो कोई पहले पे भी तो होगा, बताइए। फोर्टी सिक्स, नवीनतम कृषि आंकड़ों 2022 के अनुसार uttar pradesh निम्नलिखित में से किस फ़सल के उत्पादन में दूसरे स्थान पर नहीं है? ध्यान से, does not rank second in the production of which one of the following crop? Bajra, sugar cane, sugar, barley, rice. बताइए, जौ होता है बार्ले, क्या होगा इसका आंसर? फोर्टी सिक्स का हो जाएगा बी, शुगर केन और शुगर। देखिए अगर हम टॉप की बात करें, यहाँ पे बाजरे में अगर हम टॉप की बात करें तो सबसे ज्यादा जो बाजरा प्रोड्यूस करता है वो करता है राजस्थान, फिर करता है यूपी, तो सेकंड रैंक आ गई ना यूपी की, फिर करता है एमपी। ठीक है, अगर हम गन्ना और चीनी की बात करें तो यूपी टॉप पे है, ना कि सेकंड पे। ठीक है, यूपी के बाद महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटका है। जौ की बात करें, बारले की, तो बारले में क्या हो जाएगा? राजस्थान टॉप पे है, फिर यूपी है और फिर एमपी है। और हम राइस की बात करें तो कौन सा होगा टॉप पे? चलिए ये आप मुझे बताएँगे। यूपी दूसरे स्थान पे है और तीसरे पे कौन सा है? पंजाब। पहला बताइए राइस का कौन है? राइस का पहला। चलिए ये सारी बातें आपको बतानी है कमेंट डाउन करके। फोर्टी सेवेंथ, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. ये पूछ रहा है प्रोडक्शन में और uttar pradesh का रैंक, आलू में, गेहूँ में, कुल सब्जियों में, कुल खाद्यान्न, फ़ूड फ़ूड ग्रेन्स में, बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर है ए। देखिए आलू में यूपी का रैंक वन है, फिर पश्चिम बंगाल है, फिर बिहार है। अब अगर हम बात करें गेहूँ में तो यूपी का रैंक वन है, इसमें भी सबसे ज्यादा यूपी में होता है, फिर एमपी में, फिर पंजाब में। वेजिटेबल्स में बात करें तो यूपी का रैंक वन है, और अगर आप फूड ग्रेन्स में बात करें तो भी यूपी का रैंक वन है। ये आपको बिल्कुल याद होना चाहिए, एटलीस्ट यूपी के रैंक्स किस किस में क्या हैं।
48 सही विकल्प का चयन करें, नवीनतम कृषि डेटा, एग्रीकल्चर डेटा। देखिए इसमें जो भी अपडेट होगा वो सब आपको आपके एग्जाम से एम्पल अमाउंट पहले बता दिया जाएगा। और अगर आपको ये सब कुछ एकदम अपडेटेड डेटा रिटर्न फॉर्मेट में चाहिए तो आप हमारे पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं होगा। सब आपको मटेरियल रेडीमेड मिलेगा, आपको सिर्फ पढ़ना है, आपका काम सिर्फ पढ़ना रह जाता है और उसमें भी प्रैक्टिस आपको कराई जाएगी। तो ये नंबर है व्हाट्सएप का और ज्ञान सर के व्हाट्सएप का नंबर यहाँ दिया हुआ है, आप इसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए सही विकल्प का चयन करना है। कर्नाटका भारत का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक राज, राज्य है, largest silk producing state. Karnataka Bharat का सबसे बड़ा शहतूत रेशम उत्पादक राज्य है, largest mulberry silk producing state. Jharkhand Bharat का सबसे बड़ा टसर रे, रेशम उत्पादक राज्य है, टसर सिल्क। असम भारत का सबसे बड़ा इरी रेशम उत्पादक राज्य है, largest eri silk producing state. Assam Bharat का सबसे बड़ा मूगा रेशम उत्पादक राज्य है, मूगा सिल्क का सबसे बड़ा स्टेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है। बताइए क्या होगा फोर्टी एट का आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी, सारे ही एकदम सही हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं और आपको बनाना है इनका नोट। देखिए top three silk producing state हैं कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और असम, ठीक है। तो कर्नाटका ओवरऑल टॉप पे हो गया। अगर हम मलबरी सिल्क की बात करें तो कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और वेस्ट बंगाल, ठीक है, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और वेस्ट बंगाल। अगर हम बात करें टसर सिल्क की तो झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। और एरी सिल्क की बात करेंगे तो असम, मेघालय और नागालैंड। और मूगा सिल्क की अगर हम बात करेंगे तो हो जाएगा असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश। ये टाइप ऑफ सिल्क और उनके प्रोड्यूसिंग याद रखने हैं आपको। 49 नवीनतम कृषि आंकड़ों के अनुसार केरल निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है? केरल का टॉप रैंक किसमें है केरला का? सुपारी, that is areca nut, coffee, sunflower या फिर नेचुरल रबर। बताइए क्या होगा आंसर? देखिए इसका आंसर है नेचुरल रबर, ठीक है। एरिका नट का टॉप कौन है? देखिए कर्नाटका, फिर केरला है, फिर असम है। कॉफी कहाँ का है सबसे ज्यादा? कॉफी भी कर्नाटका का है, ठीक है। और ये जो हम बात करें सूरजमुखी, that is sunflower, this is also Karnataka. But if we talk about natural rubber then this is Kerala, ठीक है। चलिए 50 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, उत्पादन में और प्रथम रैंक, ठीक है। सोयाबीन गुजरात, स्पाइसेस मध्य प्रदेश, मसाले, चाय, टी महाराष्ट्र, तंबाकू, टोबैको असम। बताइए करेक्ट वाला सिलेक्ट कीजिए इसमें से। इसका करेक्ट हो जाएगा मसाले, स्पाइसेस मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा। देखिए ये कुछ कंफ्यूजन हो सकते हैं, हमें लग सकता है कोई साउथ का स्टेट होगा। देखिए सोयाबीन कहाँ का है सबसे ज़्यादा, सोयाबीन कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र, फिर एमपी, फिर राजस्थान। स्पाइसेस की बात करें तो एमपी है टॉप पे, फिर राजस्थान है, फिर गुजरात है। टी की बात करें अगर, चाय देखिए, अब चाय का तो लॉजिक ही है थोड़ा, असम ही होगा ना चाय का तो, महाराष्ट्र नहीं होगा। और टोबैको की बात करें तो ये होगा गुजरात, ठीक है, टॉप पे। फिर आंध्र प्रदेश है, और देखिए तीसरे स्थान पे है हमारा यूपी, तंबाकू में है, याद कर लीजिएगा इसे। चलिए क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित में से किस फसल या फसलों के उत्पादन में नवीनतम कृषि डेटा के अनुसार भारत पहले स्थान पर है? ये पूछ रहा है किन क्रॉप्स में इंडिया रैंक्स फर्स्ट। गेहूं, चाय, चावल, जूट, मूंगफली। बताइए क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए, सिर्फ फोर्थ, मतलब सिर्फ मूंगफली के उत्पादन में है इंडिया। देखिए वीट की अगर बात करें तो सबसे ज्यादा जो वीट प्रोड्यूस कर रहा है वो कर रहा है चाइना, ठीक है, फिर आता है हमारा इंडिया। अगर हम टी की बात करें तो फिर से चाइना, चाइना फिर इंडिया फिर कीनिया। अगर हम राइस की बात करें तो राइस की बात करें तो ये भी चाइना, देखिए जरा चाइना, सब कुछ चाइना। फिर अगर हम जूट की बात करें तो जूट में हो जाएगा क्या बोलते हैं इंडिया। और अगर हम बात करें मूंगफली की, हाँ केवल फोर है ना तो जूट है इसका आंसर। और अगर हम मूंगफली की बात करें तो मूंगफली में भी चाइना, सेकंड पे इंडिया है और थर्ड पे नाइजीरिया है। ये कुछ बातें हैं आपको जो ध्यान रखनी है। 52, भारत में COP 26 में भारत की जलवायु कार्रवाई के निम्नलिखित पांच अमृत तत्व पंचामृत प्रस्तुत किए, इसमें संबंधित गलत विकल्प का चयन करें। India presented five, five nectar elements Panchamrit of India's climate action at COP 26। ये आपको बताना है कौन सा इनकरेक्ट है। 2030 तक 1000 गीगावाट गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता तक पहुंच, to reach 1000 gigawatt non fossil energy capacity by 2030। 2030 तक अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं का 50% नवीकरणीय ऊर्जा से, 50% कहां से आएगा? रिन्यूएबल एनर्जी से। कुल अनुमानित कार्बन उत्सर्जन में अब से 2030 तक 1 अरब टन की कमी करना, टोटल प्रोजेक्टेड कार्बन एमिशंस को 1 बिलियन टन तक घटाना। 2005 के स्तर में 2030 तक अर्थव्यवस्था की कार्बन तीव्रता में 45% की कमी करना, कार्बन इंटेंसिटी जो है इकोनॉमी की उसको 45% तक नीचे लाना। बताइए क्या होगा इसका आंसर?
इसका आंसर हो जाएगा ए, ये गलत दिया हुआ है, ये हजार नहीं होगा, ये होगा पांच सौ, ठीक है। आप मुझे बताएंगे कॉप ट्वेंटी सिक्स कहाँ हुआ था, प्लेस, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट डाउन करके बताएंगे। चलिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कहीं भी मेंस में लिखने के काम आ सकते हैं, डायरेक्टली पूछ सकता है। फिफ्टी थ्री, नवीनतम कृषि डेटा, ये आपको बताना है प्रोडक्शन और इंडिया का रैंक, बताइए क्या होगा इसका आंसर। फिफ्टी थ्री का हो जाएगा डी। कैसे? पहले तो बनाना बताइए आप, बनाना में इंडिया टॉप पे है, ठीक है, फिर चाइना, फिर इंडो इंडोनेशिया। अमरूद में इंडिया टॉप पे है, आम में इंडिया टॉप पे है, और papaya, papaya is India and Brazil, तो ये बिल्कुल ठीक है, बाकी सारे एकदम गलत है। फिफ्टी फोर, नवीनतम खनिज डेटा 2022, क्या पूछ रहा है? लेटेस्ट मिनरल डेटा 2022 के अनुसार बॉक्साइट के उत्पादन के आधार पर निम्नलिखित राज्यों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। Arrange the following states in ascending order on the basis of production of bauxite. बताइए क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा बी, झारखंड, गुजरात और उड़ीसा, ये टॉप थ्री स्टेट्स हैं, ये आपको याद होने चाहिए बॉक्साइट प्रोडक्शन के। बॉक्साइट के और का नाम बताइए मुझे आप, या ये किसका और है ये बताइए। चलिए, इंटरैक्टिव रहेगा सेशन तो ही आपको मजा आएगा, तो ही आपको ज्यादा चीजें याद रहेंगी। Select the incorrect option. Agriculture data की बात हो रही है। भारत में झारखंड में कोयले का सबसे अधिक भंडार है, highest reserves of coal. Chhattisgarh Bharat का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक राज्य है, largest coal producing state Chhattisgarh. विश्व में कोयले के उत्पादन में भारत का तीसरा स्थान है, India ranks third in the production of coal in the world. विश्व में संयुक्त राज्य अमेरिका में कोयले का सबसे अधिक भंडार है, United States has the highest reserves of coal in the world. क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर है, हमें इनकरेक्ट चुनना है, तो इसका आंसर है सी, विश्व में कोयले उत्पादन में भारत का तीसरा स्थान है। ये ये बात बोल रहा है, और ये तीसरा स्थान नहीं है, ये दूसरा स्थान है, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स के पास सबसे ज्यादा रिजर्व्स हैं, झारखंड के पास सबसे ज्यादा भंडार है हमारे कंट्री में, और लेकिन छत्तीसगढ़ सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है।
चलिए, तो कोयले उत्पादन में दुनिया में पहला स्थान किसका है, ये आप बता दीजिए हमें। ये वाला हुआ है ना हमारा गलत, सी ऑप्शन थर्ड, इंडिया का रैंक है सेकंड। आप जरा टॉप थ्री बताइए कौन कौन है। इंडिया एक तो बता ही दिया मैंने आपको। 56 गलत विकल्प का चयन करें। नवीनतम नमूना पंजीकरण प्रणाली सांख्यिकीय report 2022, this is sample registration system statistical report 2022, incorrect. ये गोला लगा लिया करो इन चीजों पे। मध्य प्रदेश में शिशु मृत्यु दर सबसे अधिक है, highest infant mortality rate. Nagaland और मिजोरम में संयुक्त रूप से शिशु मृत्यु दर सबसे कम है। सभी केंद्र शासित प्रदेशों में से जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में संयुक्त रूप से शिशु मृत्यु दर सबसे अधिक है, यूटीज की बात में हो रही है। सभी केंद्र शासित प्रदेशों में से लक्षद्वीप में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है। आउट ऑफ ऑल यूटीज लक्षद्वीप का सबसे कम इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है। बताइए क्या होगा इसका आंसर। ये गलत दिया हुआ है। सारी यूटीज में जहाँ पे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट सबसे कम है वो यूटी है Andaman and Nicobar island, not Lakshadweep. चलिए फिफ्टी सेवेंथ, नवीनतम नमूना पंजीकरण प्रणाली सांख्यिकीय रिपोर्ट 2022 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में मातृ मृत्यु अनुपात सबसे कम है? मटर्नल मोर्टेलिटी रेशियो सबसे कम है, बताइए किसमें है सबसे कम? सबसे कम है केरला में। देखिए मिनिमम जिसमें है वो केरला है, फिर महाराष्ट्र है और फिर आपका तमिलनाडु है। मतलब यहाँ पे बच्चे को जन्म देने में लेडीज जो की जो डेथ हो जाती है वो सबसे कम रेट अचीव किया हुआ है इन्होंने। That is a very good thing. Generally जो साउथ वाली स्टेट्स हैं उनमें बहुत अच्छा काम किया जाता है। गलत विकल्प का चयन करें। Same sample registration system statistical report की बात हो रही है, इनकरेक्ट ऑप्शन। केरल में प्राकृतिक समृद्धि दर सबसे अधिक है, natural highest natural growth rate. Goa और केरल में संयुक्त रूप से प्राकृतिक समृद्धि दर सबसे कम है। Goa and Kerala have jointly the lowest natural growth rate. सभी केंद्र शासित प्रदेशों में से दादरा एवं नगर हवेली में प्राकृतिक समृद्धि दर सबसे अधिक है। यूटीज की बात कर रहा है यहाँ पे। सभी सभी केंद्र शासित प्रदेशों में से अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के प्राकृतिक समृद्धि दर सबसे कम है। Out of all UTs, Andaman and Nicobar islands have the lowest natural growth rate. बताइए क्या होगा इसका आंसर? 58 का आंसर हो जाएगा ए, देखिए, बिहार का है सबसे ज़्यादा, not Kerala, it is Bihar, ठीक है। और अच्छा, मैंने आपसे यहाँ पे अभी ये बताया था मटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो, तो इसको डिफाइन कैसे करते हैं कि maternal deaths पर वन लाख लाइव बर्थ कितना है, ठीक है। और एज जो होगी मरने वाली लेडीज की वो कितनी कैलकुलेट, किस किससे किससे कैलकुलेट की जाती है, फिफ्टीन से forty nine पर lakh women in that age group. ये बात आपको ध्यान रखनी है। आगे भी आएगा या कभी आएगा तो आपको पता होना चाहिए इन सब में डिफरेंस, ठीक है। चलिए हम आ गए हैं अब अपने क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन पे। गलत विकल्प का चयन करें। Sample registration system statistical report की ही बात हो रही है। बिहार में जन्म दर सबसे अधिक है, हाईएस्ट बर्थ रेट। छत्तीसगढ़ में मृत्यु दर सबसे अधिक है, हाईएस्ट डेथ रेट। मध्य प्रदेश में कुल प्रजनन दर सबसे अधिक है, highest total fertility rate. Kerala में जन्म के समय सबसे अधिक लिंगानुपात है, highest sex ratio at birth Kerala. क्या होगा इसका आंसर? फिफ्टी नाइन्थ का आंसर हो जाएगा सी। देखिए जो कुल प्रजनन दर है, टोटल फर्टिलिटी रेट, जो कि हमको, मैंने आपको ऊपर बताया भी थी ये चीजें, तो ये किसका है सबसे ज्यादा? ये भी बिहार का है, ठीक है। बाकी बातें एकदम ठीक है। बिहार का हाईएस्ट है बर्थ रेट, छत्तीसगढ़ का डेथ रेट हाईएस्ट है, और बिहार का हाईएस्ट है टोटल फर्टिलिटी रेट, केरला का sex ratio at birth highest है। सिक्सटी। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। नवीनतम नमूना पंजीकरण प्रणाली same, latest sample registration statistical report. मातृ मृत्यु अनुपात प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर मातृ मृत्यु के अनुपात के रूप में प्राप्त किया जाता है। देखिए तो मैंने आपको बता ही दिया है ऊपर, अब बताइए। चलिए कोई बात नहीं, दोबारा रिवीजन हो जाएगा आपका। मटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो कैसे निकालते हैं? As per the proportion of maternal deaths पर एक लाख लाइव बर्थ्स, और इसकी गणना किस वर्ग में होती है? पंद्रह से फोर्टी नाइन, मैंने आपको ये भी बता दिया ऊपर, तो ये तो आपका आंसर एकदम ही ठीक आ गया होगा, दोनों में से कोई गलत नहीं है। वेरी गुड। चलिए sixty one, incorrect option, sample registration system statistical report. ग्रामीण क्षेत्रों में जन्म दर सबसे अधिक बिहार में दर्ज किया गया है, highest birth rate in rural areas. शहरी क्षेत्रों में जन्म दर सबसे अधिक uttar pradesh में दर्ज की गई है, highest birth rate in urban areas. सबसे कम अपरिष्कृत जन्म जन्म रेट, जन्म दर केरल में ग्रामीण क्षेत्रों में, लोएस्ट क्रूड बर्थ रेट कहाँ पे? केरला में। आप बताएंगे मुझे क्या है इसका आंसर? ये तीनों बातें एकदम ठीक हैं, ये तीनों ही एज इट इज याद करनी है आपको, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हमने भी देखा था, ये लोएस्ट जो हमने देखा है ना, ये सबसे कम अपरिष्कृत जन्म दर, ये लोएस्ट क्रूड बर्थ रेट, ये क्या होता है पता है आपको? देखिए ये रेशियो होता है कितने लाइव बर्थ हुए हैं किसी पॉपुलेशन में एक साल में, और जो टोटल मिड ईयर की पॉपुलेशन है, ठीक है, मतलब बीच के साल की, सेम ईयर की, उसको मल्टीप्लाई किया जाता है बाय वन थाउजेंड, तब निकलता है ये क्रूड बर्थ रेट, ठीक है। तो ये एक बात थी आपको पता होनी चाहिए, थोड़ा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हो गई आप लोगों के लिए। सिक्सटी टू, सही विकल्प का चयन करें। Same latest sample registration system statistical report, Bihar राज्य में युवा आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक है, highest percentage of youth population. Kerala राज्य में प्रौढ़ आबादी का प्रतिशत सबसे अधिक है, highest percentage of adult population. Telangana में उच्चतम कार्यरत आब-, आबादी वाला राज्य माना जाता है, considered state with the highest working population. बताइए फटाफट। देखिए बिल्कुल ठीक है ये सारी बातें। और जो ये युवा आबादी है इसको कहाँ से किसमें कंसिडर किया जाएगा, मतलब सबसे ज्यादा परसेंटेज है यूथ पॉपुलेशन का, तो वो हो गया अंडर पंद्रह साल वाले। Sixty three, which of the following country has the highest maternal mortality ratio as per latest registration system statistical report 2022? किस देश में मातृ मृत्यु अनुपात उच्चतम है, सबसे ज्यादा किसमें है, बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। इसका आंसर है नेपाल, सबसे ज्यादा है वहां पे मटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो। इंडिया का मटर्नल मॉर्टेलिटी रेशियो लगाएं तो है वन जीरो थ्री, ठीक है, और नेपाल का है वन एटी सिक्स, बांग्लादेश का है वन सेवेंटी सिक्स और पाकिस्तान का है वन फोर्टी। यहाँ पे बहुत डेथ्स हो रही हैं। सिक्सटी फोर, भारत की नागरिक पंजीकरण प्रणाली रिपोर्ट 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश का लिंग अनुपात उच्चतम है? Highest sex ratio as per India civil registration system 2020। देखिए ये जो आप ये, ये बहुत ध्यान से पढ़ा कीजिए, डेटा इनके अनुसार बदलता रहता है। बताइए। 64 का आंसर है ए, लद्दाख। लद्दाख का है 1104, अरुणाचल प्रदेश है सेकंड नंबर पे, अंडमान तीसरे नंबर पे है और त्रिपुरा है चौथे नंबर पे, और लास्ट पांचवा कौन है? केरला। चलिए 65, भारत की नागरिक पंजीकरण प्रणाली रिपोर्ट के अनुसार किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में ने जन्म के समय लिंग अनुपात से नीचे दर्ज नहीं किया गया, कितने से नीचे नहीं दर्ज किया गया है ये बताना है मैं as per India civil registration system report 2020। क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सी, मतलब किसी का 880 से कम नहीं रिकॉर्ड हुआ है, कहने का मतलब ये है।
सिक्सटी सिक्स, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच के अनुसार। 2019-21 का डेटा है ये, शहरी क्षेत्रों में कुल जनसंख्या का लिंगानुपात कितना है? Sex ratio in urban areas as per N F H S survey five, fifth survey जो है, कितना है? इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? ये तो पैसे मुश्किल सवाल है, आप लोगों ने पढ़े नहीं होंगे मुझे लगता है ये। सिक्सटी सिक्स का बी, नाइन एटी फाइव है इसका, ठीक है। तब हम इसकी बात करें तो सेक्स रेशियो जो है टोटल पॉपुलेशन का, तो वो हो जाएगा nine eighty five. Rural areas की बात करें तो हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री सेवन और टोटल पॉपुलेशन की बात करें तो हो जाएगा one zero two zero. Total का ये है, ये जो है ये शहरी क्षेत्रों का है nine eighty five. Sixty seven, sex ratio at birth for children born in the last five years in rural areas as per national family health survey five. ये क्या पूछ रहा है? ग्रामीण क्षेत्रों में पिछले पाँच वर्षों में जन्म लेने वाले बच्चों के लिए जन्म के समय लिंग अनुपात क्या रहा है, ये बताना है अब आपको। इसका आंसर हो जाएगा बी, नाइन थर्टी वन रहा है, ठीक है। सेक्स रेशियो बर्थ के समय नाइन ट्वेंटी फोर रहा है। आप बात करें अगर अर्बन एरियाज की तो अर्बन, ये रूरल पूछ रहा है, और टोटल अगर बात बताऊँ आपको मैं तो वो हो जाएगा नाइन ट्वेंटी नाइन टोटल का, ठीक है। अर्बन का नाइन ट्वेंटी फोर, आपका रूरल का नाइन थर्टी वन, टोटल का नाइन ट्वेंटी नाइन। सिक्सटी एट, गलत विकल्प का चयन करें, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण सेम, इनकरेक्ट ऑप्शन। बिहार राज्य में कुल प्रजनन दर सभी राज्यों में से सबसे अधिक है, highest total fertility rate in the state of Bihar is highest. Goa राज्य में कुल प्रजनन दर सबसे कम है, टोटल फर्टिलिटी रेट गोवा में सबसे कम है। दादरा एवं नगर हवेली तथा दमन एंड दीव में सभी केंद्र शासित प्रदेशों में से उच्चतम कुल प्रजनन दर है, highest total fertility rate. Andaman और निकोबार द्वीप समूह और लद्दाख दोनों संयुक्त रूप से सभी केंद्र शासित प्रदेशों में से सबसे कम कुल प्रजनन दर है, टोटल फर्टिलिटी रेट सबसे कम इनमें है। बताइए क्या होगा इसका आंसर? 68 का आंसर बताइए। 68 का आंसर हो जाएगा बी, ये गलत दिया हुआ है। तो जो टोटल फर्टिलिटी रेट है स्टेट ऑफ बिहार में वो हाईएस्ट है, मैंने आपको बता दिया। और चिल्ड्रन पर वुमेन की बात करें तो जो सबसे लोएस्ट है वो सिक्किम में है, ठीक है। बाकी बातें बिल्कुल ठीक दी हुई हैं। चलिए 69, uttar pradesh की 20वीं पशुधन गणना, कौन सा? ट्वेंटियथ लाइवस्टॉक सेंसस के अनुसार निम्नलिखित में से किस मवेशी की जनसंख्या सबसे कम है? कौन इसमें से सबसे कम है? सिक्सटी नाइन्थ बताना है आपको। तो ये है सुअर, पिग।
ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। मतलब सबसे ज़्यादा की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा हैं भैंसें, ठीक है, और सबसे कम है पिग। सेवेंटी, uttar pradesh में बीसवीं, फिर से वही आ गया, the population of which of the following cattle is nearly one lakh. किस मवेशी की जनसंख्या लगभग एक लाख है, ये बताना है, बताइए। तो ये घोड़ा और टट्टू, हॉर्स एंड पोनी, इनकी सबसे, ये मतलब एक लाख से ज्यादा है, ये कहने का ये मतलब है, ठीक है, बाकी सब एक लाख से कम है। चलिए सेवेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक जर्मन वॉच द्वारा प्रकाशित किया जाता है? Very good question. Which of the following index is published by German Watch? तो पता होगा आपको मेरे हिसाब से, तो इतना पढ़ते हैं हम। सेवेंटी वन का क्या हो जाएगा answer? C, climate change performance index. Who publishes it? German Watch. और ये जो है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक, इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम, ये कौन करता है? ये करता है हेरिटेज फाउंडेशन। और ये बौद्धिक संपदा सूचकांक, ये तो सबको पता होगा, ये आप मुझे कमेंट डाउन करके बताइए कौन करता है। बी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स कौन पब्लिश करता है? सेवेंटी टू, फॉर्चून निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट प्रकाशित करता है? कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है Fortune? Death penalty report, change the world list data, global corruption report, global perception index. बताइए, इसका आंसर हो जाएगा B, change the world list data is produced by Fortune. देखिए डेथ पेनल्टी रिपोर्ट कौन करता है? Amnesty International. Change the world मैंने बताया Fortune. Global corruption Transparency International तो बहुत आसान क्वेश्चन है, और करप्शन परसेप्शन इंडेक्स भी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ये दोनों ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष डैश प्रकाशित करता है। International Monetary Fund publishes which report? World Development Report, Ease of Living Index, World Economic Outlook Report, Global Competitiveness Report. बताइए। C, very easy, World Economic Outlook Report, ये तो रट लो एकदम। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है ये बताओ मुझे। विश्व विकास की रिपोर्ट कौन करेगा पब्लिश? कमेंट डाउन करो, ये बहुत आसान है। और ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स कौन करता है ये भी बताओ मुझे। और ये ग्लोबल कंपेटिटिव इंडेक्स कौन करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। ये दो बताओ कमेंट करके, और इन दोनों का एक ही आंसर है। चलो सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, इनकरेक्ट पूछ रहा है अब। देखिए ग्लोबल एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स, वैश्विक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, मानव पूंजी सूचकांक विश्व आर्थिक मंच ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक विश्व आर्थिक मंच ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, और पर्याव-, पर्यावास प्रतिबद्धता सूचकांक हैबिटेट कमिटमेंट इंडेक्स। बताइए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है सभी का आंसर, कौन सा गलत है आपको ये बताना है।
डी। कौन करता है ये? ये करता है यूएन हैबिटेट, सुना होगा आप लोगों ने नाम, ठीक है। बाकी देख लीजिए, ये लर्न कर लीजिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन कौन सी रिपोर्ट निकालता है, और एक आपको ऊपर पता चल गई है कंपेटिटिव वाली, और तीन आपको ये पता चल गई, चार रिपोर्ट आपको पता चल गई। 75 निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रालय वर्ष उन्नीस सौ बानवे से हर वर्ष ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी प्रकाशित प्रकाशित करता है? Rural health statistics publication every year, कौन सा मिनिस्ट्री बताइए? इसका आंसर हो जाएगा A, ministry of health and family welfare. ये तो वैसे थोड़ा दिमाग लगाते तो भी हो जाता। चलिए सेवेंटी सिक्स, ट्वेंटियथ पशुधन गणना, फिर से ट्वेंटियथ लाइव स्टॉक सेंसस आ चुका है। किस मवेशी की जनसंख्या में वृद्धि हुई है? वो पूछ रहा है किसकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है, बताइए किसकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है? बकरी की, शी गोट, ये बढ़ी है। पिग घटे हैं, ये ऊंट घटे हैं, और जो ये हॉर्स है और या फिर पोनी, ये भी घटे हैं। सेवेंटी सेवेंथ, फिर से ट्वेंटियथ लाइव स्टॉक सेंसस 2019 के अनुसार uttar pradesh निम्नलिखित में से किसकी जनसंख्या की सृष्टि से दृष्टि से प्रथम स्थान पे है? फर्स्ट रैंक पूछ रहा है किसकी, किस किसमें है और यूपी की, बताइए। इसका आंसर हो जाएगा डी, इन सभी की। पशुधन, भैंस, घोड़े, टट्टू, हॉर्स पोनी, बफलो, लाइव स्टॉक, सब में uttar pradesh का जो रैंक है वो फर्स्ट है। सेवेंटी एट, बीसवीं पशुधन गणना 2019 सबसे अधिक वृद्धि लगभग 27% देखी गई है किसमें? फीमेल कैटल में, indigenous non descript female cattle population में, population of total exotic cross bred cattle में, विदेशी सकर संकर नस्ल वाली मवेशी, स्वदेशी अवगरीय मादा, अवर्गीय मादा मवेशी की कुल संख्या या मादा मवेशी, बताइए। 78 का आंसर हो जाएगा देखिए सी। जो फीमेल कैटल है, काउ पॉपुलेशन, वो इंक्रीज हुआ है, ठीक है, कितने से? 18% से। और ये जो है सेकंड इंडिजीनियस नॉन डिस्क्रिप्ट, ये हुआ है 10% से, और ये इंक्रीज हुआ है 26.9% से, तो लगभग 27% हो गया ना वो, इसलिए ये सही है। 79, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। एक जिला एक उत्पाद योजना, वेरी नाइस क्वेश्चन, ये तो आना ही आना है। One district one product scheme. Raebareli पीतल के बर्तन, आजमगढ़ काष्ठकला वुडवर्क, संत कबीर नगर काली मिट्टी के बर्तन, ब्लैक पॉटरी, अमरोहा संगीत वाद्य यंत्र और readymade garments, musical instruments and readymade garments. बताइए बताइए बताइए।
डी, सिर्फ ये सही है। रायबरेली वुडवर्क और आपका आजमगढ़ ब्लैक पॉटरी, ठीक है, और संत कबीर नगर ब्रासवेयर, ये पीतल के बर्तन, सब इंटरचेंज हैं ये। ये तो मेरे हिसाब से आप लोगों को एक पेज लेना चाहिए, क्या बोलते हैं, ए फोर साइज, उस पर सारे नोट डाउन कर लेने चाहिए। सब करवाया हुआ है ये सर ने, वो पापा पिक में भी दिया हुआ है ये अपने टेलीग्राम चैनल पे, सबके लिए फ्री है, आप वहां से भी ले सकते हैं। ये तो याद कर ही लो मेरे हिसाब से। एट्टी, निम्नलिखित में से किस जिले के उत्पाद जरी जरदोजी को एक जिला एक उत्पाद योजना uttar pradesh के अंतर्गत सूचीबद्ध किया गया है? The product zari zardozi of which of the following district, कौन से डिस्ट्रिक्ट का है बताइए? तो जरी जरदोजी कहाँ का है बताइए, बताइए जल्दी। कासगंज का। सुल्तानपुर का क्या है? मूंज प्रोडक्ट्स। अमेठी का क्या है? मूंज प्रोडक्ट्स। prayagraj का क्या है? मूंज प्रोडक्ट्स। और कासगंज का क्या है? जरी जरदोजी। उस देश का नाम बताइए जिसे आर्थिक सहयोग और विकास संगठन में अड़तीसवें सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। Name the country which has been included in the Organisation for Economic Cooperation and Development as the thirty eighth member. किसको किया है? इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। OECD 38 मेंबर्स हैं इसमें, कोस्टारिका बना है इसका 38 मेंबर, कोस्टारिका, ठीक है। और इंडिया क्या OECD का मेंबर है या नहीं, ये आप मुझे बताएंगे। और इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में, ये मैंने आपको बता दिया। कुछ आप बताइए, कुछ हम बता रहे हैं, थोड़ा आप भी तो ढूंढिए। इंडिया बताइए मुझे इसका मेंबर है या नहीं। 82, दक्षिण एशिया उप क्षेत्रीय आर्थिक सहयोग से संबंधित गलत विकल्प का चयन करें। Incorrect option related to South Asia sub regional economic cooperation. इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। भारत इस संगठन का सदस्य नहीं है, इंडिया नॉट अ मेंबर। बताइए 82 का आंसर हो जाएगा सी। इंडिया इसका देखिए, पहले तो आप ये देखिए इंडिया इसका मेंबर है तो इसलिए गलत हो गया। चलिए South Asia sub regional economic cooperation बिल्कुल ठीक बात है, 2001 में हुई थी, मनीला फिलीपींस। और इसके जो मेंबर्स हैं वो हैं Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Myanmar, Nepal and Sri Lanka. तो इंडिया है। 83, भारत निम्नलिखित में से किस संगठन का सदस्य नहीं है? India is not a member of which of the following organisation? Asia Europe meeting, India, Indian Ocean Rim Association, MTCR, missile control technology control regime, nuclear suppliers group. बताइए किसका नहीं है?
देखिए एनएसजी का नहीं है ना इंडिया, ये तो बड़ा फ़ेमस है, बड़ा विवाद विवादित भी है, इस पर बहुत डिबेट्स होती रहती हैं। इंडियन रे ओशन रिम एसोसिएशन का इंडिया है एमटीसीआर का इंडिया बना था कुछ ही कुछ साल पहले मतलब तो वो काफ़ी न्यूज़ में रहा था और एनएसजी का नहीं है। तो हो गया आपका ये क्वेश्चन सॉल्व। 84 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, select the correct option. Bharat संयुक्त राष्ट्र का एक संस्थापक सदस्य है, जिसने 26 जून 1945 को 50 अन्य देशों के साथ संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर हस्ताक्षर किए थे। India is a founding member of the United Nations. Bharat 1 जनवरी उन्नीस में विश्व व्यापार संगठन का संस्थापक सदस्य है। India is a founding member of what? WTO since Jan 1 1995। Bharat 8 जुलाई 1948 से शुल्क तथा व्यापार पर सामान्य समझौता का सदस्य है। General agreement on trades and tariff since 1949। क्या होगा इसका आंसर? बिल्कुल ठीक है ये। देखिए ये कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं, ये हैं फॉरगॉटन फैक्ट्स। हमें लगता है हमें आते हैं ये, लेकिन हमसे गलती हो जाती है इनमें, तो इसलिए आपको रिवाइज किया जा कराया जा रहा है, ये सब पता होना चाहिए आपको। एटी फिफ्थ, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 30 मार्च 2022 को श्रीलंका के कोलंबो में आयोजित किया गया था। Fifth BIMSTEC summit. Modi ji ने पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन में वर्चुअल माध्यम से भाग लिया था। Modi ji participated through virtual medium. वर्ष 2024 बिम्स्टेक की स्थापना के 25 वर्ष 25वें वर्ष को चिन्हित करता है। It marks twenty fifth year of establishment of BIMSTEC. बताइए आंसर, बताइए इसका। इसका आंसर हो जाएगा वन और टू। पहले दूसरे बिल्कुल ठीक है, तीसरा क्यों गलत है? ये 2022 नहीं है, प्रेजेंट ईयर, सॉरी 24 नहीं है, प्रेजेंट ईयर 2024 है जो ट्वेंटी फिफ्थ ईयर करता है इसका। चलिए अब आप मुझे बताएंगे जरा बिम्स्टेक की फुल फॉर्म और इसका स्टैब्लिशमेंट ईयर और इसके फाउंडिंग मेंबर्स के नाम। देखिए ये है आसान, ये सबको पता होना ही होना चाहिए, ये आप मुझे कमेंट डाउन करके बताइए। एटी सिक्स्थ, निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। देखिए very nice question, a difficult question, पर यहाँ प्रैक्टिस करके जाएंगे आप तो एग्जाम में एकदम फोड़ के आएंगे पेपर। चलिए वीपो दैट इज विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र विकास विकास कार्यक्रम, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, खाद्य एवं कृषि संगठन, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। करिए इसको अरेंज। क्या होगा answer? B four three two one. देखिए जो ये है ना वर्ल्ड फूड एंड, ये सबसे पुराना है 1945। फिर आपका जो ये अटलांटिक ट्रीटी है ये 1949। फिर आपका ये संयुक्त यूनाइटेड नेशंस का डेवलपमेंट प्रोग्राम आया 1965 में, और ये सबसे लेटेस्ट है 1967। इनमें से ये सारे आपको पता होना चाहिए।
एटी सेवन निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ Jakarta, association of South East Asian Nations, New Development Bank, Shanghai, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, United Nations Environment Programme, New York, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, Paris. इनके हेडक्वार्टर्स दिए मैं आपको बताना है कौन सा गलत है, बताइए। एटी सेवेंथ का आंसर हो जाएगा सी। देखिए United Nations Environment Programme UNEP, ये सबको पता होना चाहिए, सबको। ये है नैरोबी में, ये तो रटा हुआ होना चाहिए, ठीक है। नैरोबी केनिया, बाकी जकार्ता इंडोनेशिया, शंघाई चाइना और ये पेरिस फ्रांस। बहुत बढ़िया। 88 2 मार्च 2022 को अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी में एक नए सदस्य को शामिल किया गया। A new member has been included in International Atomic Energy Agency. बताइए उस मेंबर का नाम। इसका आंसर है बी, टोंगा। टोंगा को जोड़ा गया है। देखिए स्टैब्लिशमेंट इसका कब हुआ? 1957 में, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? वैसे तो मुझे आपसे पूछना चाहिए था, चलिए पर चलिए वियना, बताइए वियना है कहाँ, पूछ लेती हूँ आपसे। और मेंबर कंट्री में इंडिया भी मेंबर है और नया मेंबर है टोंगा, जो कि जुड़ा है 2 मार्च 2022 को। वियना बताना है आपको मुझे कहाँ है। वैसे मैंने आसान पूछ लिया है क्वेश्चन। 89 निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, Central Buffalo Research Institute Hyderabad, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, National Dairy Research Institute Karnal, केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, Central Road Research Institute New Delhi, केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान Kasaragod, Central Coconut Research Institute. गलत कौन सा है इसमें से? एटी नाइन्थ का ए। देखिए भैंस अनुसंधान संस्थान हैदराबाद में नहीं है, कहाँ पे है? हिसार में है। बाकी सब बिल्कुल ठीक है। चलिए 90 निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, Central Soil Salinity Research Institute Uttarakhand, केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान Maharashtra, Central Cotton Research Institute, केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान सेंट्रल फ्यूल रिसर्च हरियाणा, केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान Jharkhand, Central Forest Research Institute. बताइए इसमें से सही बताना है आपको। 90 का आंसर है बी, कि कॉटन वाला महाराष्ट्र में है। बताइए ये, ये कहाँ होगा? देखिए सॉइल सैलिनिटी वाला जो है ये है करनाल में, ठीक है। और कपास वाला हमने देख लिया कहाँ पे, ये नागपुर में है, महाराष्ट्र में। फ्यूल रिसर्च कहाँ पे है? ये धनबाद में है।
और वन अनुसंधान कहाँ पे है? ये देहरादून में है। बाकी सब वो बी वाला ठीक है। चलिए 91 सही विकल्प का चयन करें, करेक्ट ऑप्शन। इमली, टैमरिन टार्टरिक एसिड, खट्टा दूध, सावर मिल्क ब्यूटरिक एसिड, मक्खन लैक्टिक अम्ल that is lactic acid, soda water carbonic अम्ल दैट इज कार्बोनिक एसिड. आपको बताना है सही कौन कौन से हैं इनमें से। इसमें से पहला और चौथा एकदम सही है। देखिए इमली में टार्टरिक एसिड होता है, आपको पता है। सावर मिल्क में क्या होता है? ब्यूटरिक एसिड होता है इसमें, इसमें लैक्टिक एसिड होता है। देखिए ये दोनों एक्सचेंज हैं, ये इसमें होगा, ये इसमें होगा। ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो बहुत फेवरेट हैं यूपीपीसीएस के, और कंफ्यूज नहीं होना आपको, और यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शंस बदल के दिए जाते हैं। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, इनकरेक्ट ऑप्शन। केंद्रीय खारा जल जल कृषि संस्थान, central institute of brackish water aquaculture Bengaluru. केंद्रीय कुष्ठ प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान, that is central leprosy training and research institute Chengalpattu. भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान Izzatnagar, Indian veterinary research institute. केंद्रीय औषधीय एवं सुगंध पौधा संस्थान Lucknow, central institute of medicinal and aromatic plants Lucknow. बताइए क्या होगा इसका आंसर? 92 का हो जाएगा ए। देखिए जो ये ब्रैकिश वाटर वाला है, this is in Chennai, okay, and everything else is correct. Chengalpattu is in Tamil Nadu, Izzatnagar कहाँ पे है? बरेली, लखनऊ तो लखनऊ में है ही। क्यों हंसते रहिए थोड़ा, खुश रह के पढ़ाई कीजिए, ऐसे बोझ बना के नहीं अपने ऊपर पढ़ाई कीजिए मेरे हिसाब से। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें, इनकरेक्ट ऑप्शन। राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान, national geophysical research institute Hyderabad. केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान, central mining research institute Jharia. केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, central rice research institute Cuttack. केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, central sugar cane research Coimbatore. गलत पूछ रहे हैं, बताइए क्या होगा गलत? ये माइनिंग वाला झरिया में नहीं है, दिस इज इन धनबाद। बाकी सब बिल्कुल ठीक है, सिर्फ ये गलत था। चलिए 94 क्वेश्चन, जोश एकदम हाई रखिए, we are in the last leg. निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान ओडिशा में स्थित है? इंस्टीट्यूट लोकेटेड इन ओडिशा, बताइए कौन सा है इनमें से ओडिशा में लोकेटेड?
इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, दैट इज केंद्रीय अलवण जल कृषि संस्थान, institute of fresh water agriculture. देखिए ये भेड़ और ऊन, central sheep and wool research institute, ये कहाँ पे है? ये है Avikanagar, Avikanagar, Avika, okay, Rajasthan. And this is in Bhubaneswar, Orissa. And central building research institute कहाँ पे है? दिस इज इन रुड़की, ठीक है। And institute of agriculture marketing is in Jaipur. कितने सारे पता लग गए आपको यहाँ पे। नाइन्टी फिफ्थ, सही विकल्प का चयन करें, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। गाजर का लाल रंग कैरी कैसेंथिन, टमाटर का लाल रंग एंथोसाइनिन, चुकंदर का लाल रंग बिटाइन, पपीते का लाल रंग पीला रंग सॉरी लाइकोपीन। चलिए बताइए, इसका आंसर हो जाएगा सी। देखिए red colour of carrot anthocyanin, carrot का एंथोसाइनिन होगा, और red colour of tomato lycopene, red colour of beetroot is betine, ये सही है, और पपाया इज कैरी कैसेंथिनिन। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन भी बहुत फेवरेट है, miscellaneous है ये, साइंस सेक्शन का क्वेश्चन है ये। 2021-22 के लिए प्रमुख फसलों के उत्पादन के दूसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा अनाज सबसे अधिक उत्पादन, उत्पादित अनाज रहा है? Following grain has been the highest produced grain. बताइए, सबसे ज्यादा जो प्रोड्यूस्ड हुआ है वो हुआ है चावल। देखिए according to what second advance estimates for production of major crops, चावल के बाद it's wheat, then maize and फिर है पल्सेस, ठीक है। तो ये सही क्रम में लगे हुए हैं, ऐसे मान लीजिए। नाइन्टी सेवेंथ, इक्कीस बाईस के लिए प्रमुख फसलों के उत्पादन के दूसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार निम्नलिखित को इनके उत्पादन के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। Descending order on the basis of their production, same estimate के हिसाब से। बताइए, इसका आंसर है डी। देखिए सोयाबीन, रेपसीड और सरसों और मूंगफली, ये है इसका करेक्ट। बस आपको ऐसे ही याद रखने हैं ये। 98, नवीनतम खनिज data, latest mineral data incorrect पूछ रहा है। सीमेंट के उत्पादन में भारत विश्व में दूसरे स्थान पर है, इंडिया रैंक सेकंड। एल्यूमिनिया के उत्पादन में भारत का विश्व में चौथा स्थान है, रैंक्स फोर्थ इन एल्यूमिनिया। सामान्य नमक के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है, कॉमन सॉल्ट में सेकंड। लॉ अयस्क, व्हाट इज आयरन ओर, उत्पादन में भारत विश्व में चौथे स्थान पर है। बताइए कौन सा गलत है?
नाइन्टी एट का आंसर हो जाएगा सी। देखिए जो कॉमन सॉल्ट है ना उसमें इंडिया थर्ड पे है, बाकी बातें एकदम ठीक दी हुई हैं। Ninety ninth again latest mineral data incorrect बताना आपको। आंध्र प्रदेश भारत का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक है, largest uranium producing state. Chhattisgarh Bharat का सबसे बड़ा टिन उत्पादक है, largest tin producing state. Rajasthan Bharat का सबसे बड़ा चांदी उत्पादक है, Rajasthan is the largest silver producing state. Jharkhand Bharat का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक राज्य है, largest iron ore producing state. बताइए कौन सा गलत है? झारखंड नहीं है, उड़ीसा है, ठीक है। बाकी आपको एज इट इज याद करने हैं। ओके, लास्ट क्वेश्चन, बहुत खुशी हो रही होगी कुछ को तो, और कुछ तो पता चला है बीच में से ही उठ के चले गए होंगे। सारे आंसर्स कमेंट करने हैं आपको, I am repeating it again and again. तभी देखिए Test Series का फायदा है, इतनी बढ़िया Test Series आपको बना के एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जा रही है। एटलीस्ट आप बेनिफिट तो उठाइए, आपका ही फायदा है इसमें। आई कैन गारंटी यू कि इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन आपको अपने पेपर में मिलेंगे। चलिए, ऊर्जा सांख्यिकी data, that is select the correct option as per energy statistics data, ये मई 2022 तक अपडेटेड है। भारत विश्व में कार्बन डाइऑक्साइड का तीसरा सबसे बड़ा उत्सर्जक है, largest emitter, third largest emitter of carbon dioxide in the world. चीन विश्व में कार्बन डाइऑक्साइड का सबसे बड़ा उत्सर्जक है, चाइना सबसे बड़ा है वर्ल्ड में। यूएसए विश्व में कार्बन डाइऑक्साइड का दूसरा सबसे बड़ा उत्सर्जक है, USA is the second largest emitter of carbon dioxide in the world. आपको बताना है क्या है इसका आंसर। बिल्कुल ठीक है सारे। अब बहुत कम per capita carbon dioxide emissions के बावजूद इंडिया तीसरा लार्जेस्ट एमिटर है चाइना और यूएसए के बाद, तो ये ठीक बात दी हुई है बिल्कुल। और ये है, मैंने बताया आपको एनर्जी स्टेटिस्टिक्स डेटा मई 2022 तक। कुछ भी अपडेट आएगा, कुछ भी नया होगा, आपको सब बता दिया जाएगा बिफोर हैंड। और ये एकदम ऑथेंटिक वेबसाइट्स मिनिस्ट्री की, ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट्स, उनसे डेटा उठाया गया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे से पढ़ाई करेंगे। And thank you so much, have a nice day और हंसते रहिए। Thank you.